असलाम वालेकुम वेलकम टो जीडियल मेंटॉर मैं हूँ आपका टीचर वलीदे करम सो गाइस आज हम लोग देखेंगे मिक्सर ब्रेश टूल अब मिक्सर ब्रेश टूल क्या है इसकी प्रॉपटीज क्या है वो हम इस वीडियो के अंदर मुकमल डिटेल के साथ हम इसको समझेंगे सो गाइस वीडियो को स्ट्राट करने से परेश चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा लाइक का बटन दबाए और अगर किसी को किसी भी पॉइंट पर समझ नहीं आती या कोई पॉइंट आपको मिस हो जाता है आपको किलियर नहीं है तो आप कोमेंट सेक्शन के अंदर मेरे से पूछ सकते हैं मैं आपको इंशालला उसका जवाब जरूर दूँगा आप इसको बी प्रेस करके भी एक्टिवेट कर सकते हैं अब मिक्सर ब्रेश टूल करता क्या है इसकी वर्क किस तरह होती है आप लोग देखते हैं कि जिस तरह पेंट करने वाले जो होते हैं पेंटर ठीक है वो अपने कैन्वस के उपर मुक्तलिफ कलर को मिक्स करने के बाद वो अपने कैन्वस के उपर पेंट करते हैं यानि के दो कलर को मिलाने के बाद एक कलर जो है वो अपलाई करते हैं अपने कैन्वस पे तो इसी तरह Adobe Photoshop के Canvas के उपर हम Color को Mix करेंगे और इसको Apply करेंगे So सबसे पहले तो मैं कोई भी Color जो है वो Select कर लेता हूँ Like Blue ले लिया मैंने ठीक है Blue लेने के बाद अब हमारा यहाँ पर Color आ जाता है ठीक है अगर सम टाइम होता है यहाँ पर Clear होता है कोई Color नहीं आ रहा तो जब आप यहाँ पर Color करते हैं मैंने Select किया ओके किया आपका Automatically आ जाता है अगर सम टाइम नहीं आता तो आप इसको Load Brush करेंगे Load Brush करने के बाद आपका Color तब भी लोड हो जाता है क्लियर हो गया यह अब हमारे पास यहाँ पर पिंक कलर के अंदर हमने कलर करना है वह हम किस तरह करेंगे मैं इसके एच पॉइंट के उपर यहाँ पर अपना यह ब्लू कलर इस पिंक के साथ मर्श करूंगा ठीक है आपने थोड़ा सा राउंड शेव में इस तरह उसको मिक्स करना है तो यहाँ पर हमारे पास एक Color Shade बनना शुरू हो गया हुआ है दो Color का Shade अब मैंने यहाँ से Color पिक कर ले ना जो मैंने यहाँ पर Color मिक्स किया यहाँ से मैं दुबारा से Brush के साथ Alt Press करके क्लिक करके मैं यहाँ पर Brush ले लेता हूँ मेरे पास आप यह देखे आप अब यह इसका Paint Color किस तरह का मेरे पास हो गया पिंक और ब्लू का Shade के अंदर मेरे पास एक Brush आ चुका हुआ है इसी तरह आप अपनी मुक्तलिफ जो है पिक्चर उसके Color को मर्ज करने के बाद आपको यह Color निकाल सकते हैं जैसे अगर मैं यहाँ पर Pink Color के उपर Alt Press करके क्लिक करता हूँ मेरे Pink Color यहाँ पर हमारे उपर बॉक्स में लोड हो गया हुआ क्रेंट ब्रेश लोड में हमारा यहाँ पर ब्रेश जो है वो लोड हो गया Pink Color अब मैं इसको Blue के साथ मर्ज करता हूँ Blue Layer के साथ मैंने इसको मर्ज करना शुरू कर दिया हुआ है अब यहाँ से फिर Alt Press करके मैं यहाँ से इसका Color ले लेता हूँ अब इसके बाद हमारे पास आगे इसकी कुछ Custom Properties है आपका Dry Brush लोड है आपका Dry Heavy लोड है अब यह क्या चीज़ें यह आपको आगे मैं बताता हूँ अब वेट क्या हमारे पास वेट जब भी कोई पेंटर अपनी इमिज को पेंट करने लगता है तो वह सबसे पहले अपने ब्रेश को वेट कर लेता है यानि के गीला कर लेता है अब वो कितने परसंट गिला करता है आप अपने ब्रेश की टिप को गिला करता है या पूरे का पूरा ब्रेश गिला करता है वो आपने जिस हिसाब की आपके पास एमिज है आपने उसके हिसाब से आपने इसको ब्रेश को वेट कर लेना है मैं यहाँ पर 70 या 50 के करीब जो है इसको वेट कर लेता हूँ अपने brush को यारी half जो है वो brush मैं वेट कर लूँगा अब load क्या है? load हमने कितना color वहाँ से pick करना है अपनी tray में से जब आप कोई भी paint कर रहे होते हैं तो आप paint को pick करते हैं तो इस तरह मैंने यहाँ पर कितना paint pick करना है अभी तो मेरे पास यहाँ पर 100% है लेकिन हम यहाँ से load इसको कम कर लेते हैं कि हमने थोड़ा जो है वो लेना है और कितनी % हमने mix करना है दूसरे color के अंदर थोड़ा सा mix करना है या उसको मुकमल तरीके से dissolve करना है तो हम उसको कहते हैं कि हमने थोड़ा सा color mix करना है अभी हमारे पास आगे है flow, flow क्या चीज़ है, flow के अंदर आप लोग देखेंगे कि आपने brush को कितने flow के साथ चलाना है मतलब कि आपने hard brush यूज़ करना है या soft handed आपने brush को यूज़ करना है तो मैं इसको भी थोड़ा सा कम कर लेता हूँ अब आप देखें, अब यहां से हम कोई भी color select कर लेते हैं मैं like green color जो है, वो select करता हूँ करने के बाद green मेरे पास आ चुका है green को मैं यहां पर blue के उपर apply करता हूँ तो आप देखें कि कितने flow के साथ और जो है, वो soft handed मेरा brush move कर रहा है मैं यहां से color पिक करता हूँ, पिक कने के बाद यहां पर इसको apply करता हूँ green और blue का contrast मेरे पास आ गया हुआ है इस तरह आप अपने mixer brush tool को use करके अपने मुख्ली pictures के उपर उसके style, उसके designing picture के अंदर अगर आपने बादल बगरा बनाने है, cloud बनाने है, या आपके ने कोई painting करनी है, तो आप इस तरह mixer brush tool का use करके अपनी image के उपर effect डाल सकते है so guys, आज के लिए इतना ही, अगर आप वीडियो आपको अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के अधा शेर कीजेगा, like कीजेगा और मुझे comment जूर कीजेगा, कि अगर कोई चीज में भी आपको problem आ रही है, कोई चीज आपको समझ नहीं हा रही है, तो इंशाला मैं आपको वो जूरूर बताऊँगा, so मुझे दीजिए इजादर, अपनी दोओं में याद रखिएगा, अल्ला हाफिस